साथियों राम राम, खमागणी, सत श्री अकाल, जय श्री राम। आज अपना टॉपिक है मीणा जनजाति। जनजातियों में सर्वप्रथम आपको पढ़ाने जा रहा हूं, उस जनजाति का नाम है मीणा जनजाति। मीणा जनजाति की टोटल बातें अपने बताएंगे और मेरे को यह भी पता है कि ज्यादातर अपनी वीडियो देखने वाले में अधिकांशतः मीणा ही मीणा, क्योंकि जयपुर के अंदर आसपास है ही मीणा ही मीणा यहाँ पर। तो मीणाओं सभी आप ध्यान दीजिए, आपकी पूरी बेसिक बातों को बातों को बताऊंगा मैं। हाँ, किसी प्रकार की आपको इसमें कोई पुनरावर्ती लगे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। अच्छा, तो ध्यान दो सामने, इसको बनाने में पूरी सावधानी बरतेंगे, फिर भी कोई कमी हो तो मुझे जरूर बताना। सबसे पहले हम बात करते हैं मीणा जनजाति। मीणा जनजाति के विशेष बातों की। मीणा जनजाति का उद्भव कैसे हुआ, मीणा जनजाति का बैकग्राउंड क्या है, आप ये कह सकते हो पृष्ठभूमि, मीणा जनजाति की पृष्ठभूमि क्या है वो अपने देखेंगे। ये मीणा जो है ना, एक शब्द है जिसका नाम है मीन। मीन माने होता है मछली, मीन माने मछली होती है और मछली को आप मत्स्य के नाम से भी जान सकते हो, मत्स्य भी कह सकते हो और मछली भी कह सकते हो। मीन शब्द से उत्पत्ति हुई है, भगवान विष्णु का अवतार है, भगवान विष्णु का अवतार है जिसका नाम है मत्स्य अवतार, जिसका नाम है मत्स्य अवतार। इस मत्स्य अवतार से इन सब की उत्पत्ति मानी जाती है। सीधा सा भावार्थ है कि मीणा लोग अपना जो आदि पुरुष मानते हैं, अपने आदि देवता मानते हैं, तो वो मत्स्य अवतार हो जाएंगे। तो मत्स्य अवतार से इनकी उत्पत्ति मानी जाती है। ठीक है, और बातें बताता हूं। मूल रूप से पूर्वी राजस्थान के अंदर जयपुर अलवर की सीमा क्षेत्र में एक पहाड़ी पड़ती है, काली खोह पहाड़ी। अरावली के अंदर काली खोह पहाड़ी, काली खोह पहाड़ी इनका मूल क्षेत्र माना जाता है। जबकि अजमेर से लेकर और पूरा जो पूर्वांचल का एरिया है धौलपुर तक का, इस पूरे बेल्ट में आज भी सर्वाधिक मीणा पाए जाते हैं। और प्राचीनतम शोधकर्ताओं के आधार पर पता लगता है कि यह पूरा क्षेत्र पहले मीणाओं का ही क्षेत्र था। अच्छा जी, यहां तक बात अपनी कंप्लीट होती है। देखो, मीणा जनजाति को लेकर और भी बहुत सारी मैं बातें बताऊंगा। आज के टाइम में राजस्थान में सबसे सुपरहिट जनजाति है। राजस्थान में सबसे ज्यादा क्षेत्रफल इन्हीं जनजाति का है। सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति है तो मीणा जनजाति है। सबसे शिक्षित जनजाति है तो मीणा जनजाति है। सर्वाधिक विस्तार करने वाली और अपने आप में विकसित होने वाली जनजाति है तो वो कौन सी है? मीणा जनजाति है। हाँ, ये मीणा जनजाति खास बात है। राजस्थान में सर्वाधिक ये निवास करती है कहां पर? ये सर्वाधिक निवास करती है दोस्तों जयपुर के जम्मू आरामगढ़ क्षेत्र में सर्वाधिक मीणा जनजाति का प्रभाव है। बाकी पूर्वांचल क्षेत्र में मीणा जनजाति है ही है।
और बहुत से प्रमा, इनके प्रमाण मिलते हैं। दोस्तों मैं आपको बताता हूं, पूरी हिस्ट्री लेके चलता हूं मीणा जनजाति की। देखो कैसे जयपुर में मीणाओं का राज हुआ करता था। इनकी कैटेगरी के बारे में अपने बात करते हैं। दोस्तों मीणा जनजाति का इतिहास बहुत ही सुदृढ़ इतिहास रहा हुआ है। पहले शायद मीणाओं को खुद को नहीं पता होगा कि इनका इतिहास कितना सुदृढ़ रहा हुआ है, पर बात यह कि मीणाओं की कैटेगरी बहुत ज्यादा है। मीणा जो समाज है वो बहुत से भागों में बंटा हुआ है, बस विशेष बात यही है। अच्छा, सारी बात देखते हैं कितने भागों में बंटा हुआ है और कौन कौन से क्षेत्र है राजस्थान की, कहां कहां और कौन कौन से क्षेत्र में ये मीणा लोग सर्वाधिक पाए जाते हैं, पूरी बात देखेंगे। तो अभी आप साथ बने रहे हैं। ये कंप्लीट अपना एक बार के लिए राजस्थान तैयार हुआ। ये क्षेत्र है ना, पहले इसको बोलते थे ढूंढाड़ के नाम से, आज भी ढूंढाड़ी बोल देते हैं, लेकिन ढूंढाड़ था जिसमें आज का एक तो शामिल है जयपुर और एक शामिल है दौसा। जयपुर और दौसा क्षेत्र में, जयपुर क्षेत्र जो है ना आज का, इस क्षेत्र में तो राज होता था मीणाओं का। मीणा लोग राज करते थे, प्रजा संचालन किया करते थे, ये राजा होते थे मीणा लोग। दौसा क्षेत्र में अधिकार था बड़ गुर्जरों का। ये गुर्जर प्रतिहार नहीं है, बड़ गुर्जर इनका अधिकार था। मध्य प्रदेश के अंदर दोस्तों, मध्य प्रदेश के अंदर एक जंगल है जिसे बोलते हैं नरवर का जंगल, फेमस क्षेत्र है ये, नरवर के जंगल है। यहां पर एक वंश था जिसका नाम था कछवाय वंश। इस बात करें इस कछवाय वंश की, कछवाय वंश के एक शासक हुए जिनका नाम था दुल्हा राय। बहुत सारे नाम हैं, दुल्हा राय को तेजकरण भी कहा जाता है, तेजकरण को धोलिया राय भी कहा जाता है, धोला राय भी कहा जाता है। अत्यधिक सुंदर थे, धोले थे, इसलिए धोला राय, दुल्हा राय कई नामों से जाना जाता है। दुल्हा राय ने पूरी प्लानिंग की, जबरदस्त बनाए प्लान, और प्लान बना गए। सबसे पहले दुल्हा राय को दहेज में मिला था दौसा। एक बात याद रखियो, प्रति राजकुमारी के साथ ब्याह हुआ। दुल्हे राय को दहेज में मिला दौसा, याद रख लिया, दुल्हे राय को दहेज में मिला दौसा। तो याद रखना दोस्तों, दुल्हा राय ने सबसे पहले ग्यारह में बड़गुजरों को पराजित करके दौसा पे अधिकार किया। दौसा पे अधिकार करने के बाद देखो, जयपुर क्षेत्र में एक तहसील आज जमुआ रामगढ़ के नाम से, उसको पहले मांच या मांची कहा करते थे। जमुआ रामगढ़ को पहले मांच या मांची कहते थे। उस मांची क्षेत्र पे सर्वाधिक मीणाओं का ही अधिकार होता था। और मीणा, यहां मीणा सालिम सिंह करके मीणा सरदार भी हुआ करते थे। उन मीणाओं को पराजित करके दुल्हे राय ने ग्यारह सौ सैंतीस में जमुआ रामगढ़, देखो ये जो माच क्षेत्र था इसका नाम परिवर्तित करके रामगढ़ नाम रखा। जमुआ इसकी माता है, जीत हुई थी माता के कारण इसलिए इसको बाद में जमुआ रामगढ़ के नाम से जाना गया। तो जमुआ रामगढ़ का प्राचीन नाम भी मांच या फिर मांची हो गया। ये इतिहास है इनका। देखो कैसे राज क्या करते थे, आपसी फूट हुई, एकता नहीं थी, एकता नहीं थी, दूसरे फायदे उठा गए। दुल्हे राय ने आक्रमण किया और इनकी शक्ति को दबाया और इस तरह से खुद यहां पर प्रभावी हुआ। ये थोड़ी सी बात बताई मैंने कि ये भी कभी राजा हुआ करते थे मीणा लोग। अच्छा, एक बात गजब की और बताऊं, बहुत ही गजब की बात है। दुल्हा राय ने इन मीणाओं को दो वर्गों में बांट दिया। दुल्हा राय ने इन मीणाओं को कितने वर्गों में विभाजित किया? दुल्हा राय ने इन मीणाओं को दो भागों में विभाजित किया दोस्तों। इसमें से एक भाग था जिसे कहा जाता था जमींदार मीणा, इसमें से एक भाग जमींदार मीणा और दूसरे जो कैटेगरी थी वो थे चौकीदार मीणा। चौकीदार मीणा को, इस कैटेगरी को उच्च कैटेगरी मानी गई है। मतलब मीणाओं में यदि अपने देखो कैटेगरी हर एक में हुआ है, मतलब हमारे बामणों में भी कैटेगरी होती है, ये छोटा है, ये मोटा है, ये बीच वाला है, ये ऊपर वाला है, नीचे वाला है, मतलब ये एक हमारे दिमाग की एक साइकोलॉजी होती है। तो यहां पर भी उच्च नीच मतलब छुआछूत वगैरह की मैं बात नहीं करना चाहूंगा, यहां सिर्फ लेवल की बात की जा रही है, चाहे वो आर्थिक स्तर पर मान लो। भाई बात है, देखो जी हाँ, मान लो आज कोई आदमी सरकारी नौकरी लग जाए अपने आप भाव बढ़ जाएगा, सरकारी नौकरी लग जाए अपने आप भाव बढ़ेगा। चौकीदारी का अर्थ है कि चौकीदार का मतलब समझ रहे होते, राज दरबार का मन काम कर रहे हैं, राज दरबार रखवाली कर रहे हैं, राज दरबार के अंदर महिला के अंदर प्रहरी को काम कर रहे हैं, कोषागार संभाल रहे हैं, तो इस तरह का काम, कछवाया की सेना में काम कर रहे हैं, इस तरह का काम कर रहे हैं, तो वो क्या कौन हो गए? चौकीदार में। एक तरह से नौकरी लग गई, राजा के दरबार में काम कर रहे हैं, नौकरी लगी हुई है एक तरीके से, तो ये हो गए चौकीदार मीणा। आर्थिक स्तर इनका ऊंचा था इसलिए इनको उच्च मीणा कहा जाता है। दूसरे बच्चे कौन से? जमींदार मीणा। दुल्हा राय ने मीणाओं की कितनी कैटेगरी बताई है? दुल्हा राय ने मीणाओं की, दुल्हा राय ने मीणाओं की कितनी कैटेगरी बताई है? दो। दुल्हा बनाई है कैटेगरी, एक तो चौकीदार मीणा हो गया और दूसरा जमींदार मीणा हो गया। इसके अलावा राजस्थान में कुछ शोधकर्ता इनके 24 खांपों का उल्लेख करते हैं कि खांप माने मतलब आ केस का पा, जी हाँ गोत्र केस का पा, मतलब 24 भागों में बंटे हुए त्रिकोण पंचायत या गोत्र केस का 24 खांपों में बंटे हुए हैं। तो दोस्तों हर एक वंश के अंदर बहुत बड़ा शोध हो सकता है। मैं बता देता हूं, एक जैन मुनि थे मगन सागर के नाम से, जैन मुनि थे जिनका नाम था मगन सागर। जैन मुनि मगन सागर ने एक ग्रंथ लिखा था जिसका नाम था मीणा पुराण। अब आप सोचो भी एक आदमी मगन जैन है ऐसा गया, जैन मुनि मगन सागर मीणा पुराण लिख रहे हैं। मीणा पुराण के अंदर इन्होंने इन मीणाओं की बावन सौ गोत्रों का उल्लेख किया है। सोचो किस आदमी ने कितना गहन अध्ययन किया होगा।
केवल एक ये, ये नहीं बता रहा कि बावन सौ ही है, उनके बारे में डिटेल भी बता रहा है, डिटेल दे के बता रहा है। इसका मतलब इस बंदे ने शोध तो बहुत किया है। जैन मुनि मगन सागर ने लिखा मीणा पुराण। अब आपसे पूछे इस मीणाओं की गोत्रों का उल्लेख किस ग्रंथ के अंदर किया गया है? मीणा पुराण नामक ग्रंथ में, जिसका उल्लेख, जिसको लिखा था जैन मुनि मगन सागर ने। कुछ जगह त्रुटिवश मगर सागर लिखा हुआ है, तो ये सही होगा मगन सागर। और इसमें बावन सौ गोत्रों का क्या मिलता है? उल्लेख मिलता है। अब अब बात करा आज राजस्थान में कौन कौन सी गोत्रा पॉपुलर है, कौन कौन सी गोत्रा थोड़ी बहुत प्राचीन मान्यता के साथ आज भी चल रही है, कौन कौन सी गोत्रा है। बहुत सारी गोत्र है दुल्हे राय द्वारा तो जमींदार चौकीदार हो गई, ये तो उन्होंने उस टाइम बनाई थी, आर्थिक स्तर के आधार पे बनाई थी। क्षेत्र के स्तर पे भी इनको बांटा गया है। क्षेत्रीय स्तर पे मैं बता देता हूं कौन कौन सी मीणाओं की अलग अलग कैटेगरी है। देखो अब मैं बताता हूं क्षेत्रीय स्तर पे मीणाओं की अलग अलग कैटेगरी कौन कौन सी कैटेगरी है। अच्छा, सबसे पहले आप बात करांगा <clears throat> कर्नल जेम्स टोड के कह रहे हैं। कर्नल जेम्स टोड बहुत ही शानदार प्राणी है, जिसने राजस्थान में शायद कोई भी तथ्य नहीं छोड़ा होगा। इस बंदे ने हर किसी पे इसने कोई ना कोई टिप्पणी जरूर की है। कर्नल जेम्स टोड ने मीणाओं में सबसे आदिम मीणा उषाहार मीणाओं को बताया है। उषाहार मीणा राजस्थान के सबसे प्राचीनतम और इन्हीं को राजस्थान में सबसे आदिम मीणा के नाम से जाने जाते हैं। राजस्थान में सबसे आदिम मीणा कर्नल जेम्स टोड के अनुसार कौन से है? उषाहार मीणा। उषाहार मीणा सबसे प्राचीनतम हो गए। अब इसके अलावा मैं अलग-अलग उल्लेख करता हूं, जैसे एक का नाम हो गया पुराणावासी मीणा, पुराणावासी मीणा। एक हो जाएगा नयावासी मीणा, नयावासी मीणा। नयावासी के अलावा उषाहार मीणा, उषाहार मीणा के अलावा रावत मीणा, रावत मीणा। बहुत सारी कैटेगरियां हैं, बहुत चमड़िया मीणा, उजला मीणा, चमरिया या इनको चमड़िया मीणा के नाम से जाना जाता है। यह है, इनके अलावा और भी कैटेगरी है, पहले इनके बारे में सुनो। पुराणावासियों के अर्थ है, पुराणावासी आदिम कह सकते हो आप, जो सबसे पुराने टाइम से बसे हुए हैं, जो पुराने टाइम से कार्य कर रहे हैं, पुराने टाइम से बसे हैं, उनको पुराणावासी के नाम से जाना जाता है। नयावासी का अर्थ है जो बाद में आके बसे हैं। नयावासी का अर्थ क्या है? जो बाद में आकर बसे हैं उन्हें नयावासी मीणा के नाम से जाना जाता है। उषाहार मीणा के हुए, उषाहार मीणा ये सबसे प्राचीनतम हो गए ना, आदिम, जिनका उल्लेख कौन करता है? कर्नल जेम्स टोड कर रहे हैं। रावत मीणा वो है जो अजमेर क्षेत्र में पाए जाते हैं। अजमेर क्षेत्र में जो मीणा लोग पाए जाते हैं उनको रावत मीणा बोलते हैं। इनके बारे में एक उल्लेख भी है। इनके बारे में उल्लेख क्या है?
रावत मीणा के बारे में उल्लेख है कि ये लोग जो है ना राजपूतों से निकले हुए हैं, इनको ऐसा माना गया है कि ये क्या है, ये राजपूतों से निकले हुए हैं रावत मीणा, तो राजपूत मीणा भी कहलाते हैं। तो कौन से हो गए? रावत मीणा हो गए। उजला मीणा की बात करें, उजला मीणा वो होते हैं जो गाय व भैंस, जो गाय व भैंस, भैंस नहीं भैंस, गाय व भैंस का, सॉरी, गाय व बैल का मांस नहीं खाते, गाय व भैंस का मांस नहीं खाते, उन्हें क्या बोलते हैं? उजला मीणा बोलते हैं। चमरिया या चमड़िया मीणा बोल दो, एक ही बात है। जो लो, जो मीणा चमड़े का काम करते हैं, जो मीणा किसका काम करते हैं? चमड़े का काम करते हैं, उन्हें चमरिया मीणा के नाम से जाना जाता है। अच्छा, इसके अलावा मैं बता दूं एक और मीणा है पड़ीहार के नाम से। देखो पुरानी मान्यता है, आज के टाइम में मैं कुछ नहीं कह सकता, आज के टाइम में हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, लेकिन पुरानी हमारे पास लिखित मान्यताएं प्राप्त हो रही है कि पड़ीहार मीणा उन्हें बोलते थे जो पाडे का मांस खाते थे। पाडा जानोगे क्यों है? पाडा, पाडा का मांस मतलब भैंस का बच्चा, भैंस का बच्चा आप कह सकते हो। जो लोग पाडे का मांस खाते थे, जो लोग पाडे का मांस खाते थे उनको पड़ीहार मीणाओं के नाम से जाना जाता है दोस्तों। अच्छा, अब आप बात करें दो मीणा और गया अपना जो मेन मेन है, एक तो है मेला मीणा, मेला मीणा, मेला मीणा, मेला मीणा इस प्रकार के मीणा होते हैं जो हर तरह का मांस खा जाते हैं। ये किस प्रकार की मीणा होते हैं? मेला मीणा वो मीणा होते हैं जो हर तरह का मांस खाने वाले होते हैं, उनको कहा जाता है मेला मीणा। मेला मीणा के बाद हम बात करेंगे सुरतवाल मीणा। सुरतवाल भी कह सकते हो आप इसे, सुरतेवाल भी कह सकते हो। सुरतेवाल व सुरतवाल जो मालिन के साथ ब्याह कर ले या किसी अन्य समाज की महिला के साथ ब्याह कर ले, उस मीणा को किस नाम से जाना जाएगा? उसे सुरतवाल मीणा के नाम से या सुरतेवाल मीणा के नाम से माना जाएगा। अन्य स्त्री से ब्याह करने वाला, मीणा को छोड़कर अन्य स्त्री से जो ब्याह कर लेता है, अच्छा कौन कौन से ब्याह परंपरा में वो भी बता दूंगा, उसे सुरतेवाल मीणा के नाम से देख लियो और याद रख लियो, काम आओगा। एक और बताऊं, एक मीणा और है, कर्नल जेम्स टॉड को साइड में करते हैं, डेडिया। डेडिया मीणा ये पाए जाते हैं जालोर, आपका बाड़मेर क्षेत्र इधर पाए जाते हैं। इन्हें बोल, ये वो मीणा है जो गोडवाड़ क्षेत्र में सर्वाधिक पाए जाते हैं। देखो सारा मीणा थारा सामने तैयार है बिल्कुल, आप देखा सारा मीणा। सब सबसे प्राचीनतम मीणा उषाहार मीणा, उल्लेख कौन कर रहे हैं? कर्नल जेम्स टॉड उल्लेख कर रहे हैं। पुरानावासी जो सबसे पुराने टाइम से बसे हुए हैं, नयावासी जो बाद में आए हुए हैं, उषाहार जो आदिम है, रावत मीणा अजमेर क्षेत्र के जो राजपूतों के वंशज माने जाते हैं, कहते हैं कि इनकी उत्पत्ति राजपूत समाज से मानी गई है। उजला मीणा, उजला मीणा जो गाय व बैल का मांस नहीं खाते, ध्यान रखना, खाते नहीं है, नहीं खाते की बात कर रहा हूं मैं। चमरिया मीणा, जो चमड़ा, चमरिया या चमड़िया एक ही बात है, कोई फर्क, जो चमड़े का काम करते हैं उन्हें चमरिया मीणा के नाम से जाना जाता है। पड़ीहार मीणा जो पाडे का मांस खाते हैं उन्हें, मतलब भैंस का बच्चा हो गया, पड़ीहार मीणा कहलाएंगे। मेला मीणा जो हर तरह का मांस सेप लेते हैं। सुरतेवाल मीणा अन्य स्त्री से। अच्छा एक बात और बताऊं बढ़िया सी, पहले और सुनो, ढेडिया मीणा गोड़वाड़ क्षेत्र, जालोर पाली क्षेत्र जो है आपका बाड़मेर का है। मीणा लोग मछली का मांस नहीं खाते। मीणा किसका मांस नहीं खाते? मछली का मांस नहीं खाते। आजकल मीणा लोग रॉयल हो गए हैं, पूरे ब्रांडेड हो चुके हैं, क्योंकि कल एक किसी बच्चे ने कमेंट किया, सर मीणा जनरल में क्यों आएंगे? आप बताओ क्यों, तुम ऐसी बड़े लगते हो क्या? तुम्हारे को आरक्षण दिए गए थे, सरकार ने तुम्हारे को जो अधिकार दिया, तुमने उनका फायदा उठाया, मेहनत की। सत्तर परसेंट मीणा ने इतनी मेहनत की कि उनका लेवल जनरल से भी पार जा चुका है। जनरल आजकल एससी वाले बनने को तैयार हो चुके हैं। तो कंडीशन ये है, तो बात को अदर वे में मत लेना, don't mind, mind न करते हुए इस बात को समझना कि लेवल उन्होंने अपना बड़ा कर लिया है, इसलिए जनरल कैटेगरी के लायक है ये। हर जनरल कैटेगरी में कैटेगरी यही होती है, जो आप छुआछूत समझते हो ये छोटा है वो मोटा है, वो सिर्फ दिमाग की हमारी एक बीमारी है छुआछूत वाली। हाँ छुआछूत अभी कोरोना चल रहा है वहां काम आ सकता है आपका, लेकिन जात पात को लेकर छुआछूत दिमाग में आना तो ये बहुत बड़ा आपके दिमाग में रॉन्ग नंबर है, इसको सही कर लो, बहुत जरूरी है। अच्छा ये आपकी सारी विशेषताएं होगी। देखो एक बात और है, जहां जहां पर अरावली ज्यादा पाई जाती है उसी उसी क्षेत्र में मीणाओं का अधिक विस्तार है। यहां अजमेर से लेकर हम बात करें, अजमेर से लेकर धौलपुर तक का जो एरिया है ना, इस पूरे क्षेत्र में चाहे अरावली हटकर फैलड़ी है चाहे हटकर फैलड़ी है, हर क्षेत्र में मीणा लोग खूब पाए जावे। अट्ठे भी देखो राजस्थान के हर क्षेत्र में मीणा ही मीणा हो गया, खूब मीणा है राजस्थान के अंदर, मीणा ही मीणा है। अच्छा जी, यहां तक मीणाओं की बात होगी। अब अब बात करा मीणाओं का धार्मिक जीवन कैसा है, मीणा समाज का धार्मिक जीवन किस प्रकार का है, ये किस देवता की पूजा करते हैं, कौन सा इनका सबसे प्रमुख तीर्थ स्थान है और कौन कौन सी देवियां, देवियों को ये लोग मानते हैं। चलो अपने इसी टॉपिक को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं किस किस देवी को ये मानते हैं। एक दो प्रश्न आपसे ही पूछूंगा, अभी पूछ लेता हूं, चलो बताओ मुझे, गोडवाड़ प्रदेश में जो ढेडिया मीणा है, ये मीणा किस लोक देवी की पूजा करते हैं, इनकी सबसे प्रिय और आराध्य देवी कौन सी है? अच्छा देखो मैं दो तीन बात और बताऊं। एक बात तो है आराध्य, एक शब्द होता है आराध्य, एक होता है इष्ट और एक होता है कुल। तो देखो तीन शब्द आपके सामने है। आराध्य और इष्ट का मतलब होता है फेवरेट, मतलब आपका जो फेवरेट है वो इष्ट है। एक दो तीन चार पांच छह आठ दस पंद्रह बीस पच्चीस पचास कितने भी हो सकते हैं, पर कुल देवी देवता एक ही होते हैं, ठीक है, जो फिक्स पीढ़ी दर पीढ़ी चलते आ रहे हैं। इष्ट अभी आपको जो अच्छा लगा, आप जिसको मानते हो वो आपका इष्ट है। कई उसके घर के अंदर मंदिर में पंद्रह बीस बिठाए रखते हैं, वो आपके आराध्य इष्ट देवता ही होते हैं, कुल देवता एक आधे होते हैं।
तो अब अपने धार्मिक जीवन की बात करते हैं। धार्मिक देखो, मूल रूप से ये जो है ना, ये हिंदू धर्म से बिलोंग करते हैं। मीणा मूल रूप से हिंदू धर्म के ही हैं। कोई ऐसे नहीं कि मीणा देखोगे तो आप स्पेशल कोई या बहुत लंबे चौड़े है या कोई मान लो कुछ और सिंग संग लगे, ऐसा कुछ नहीं है। अपने जैसे इंसान होते हैं, बहुत प्रिय इंसान होते हैं। और बाकी मैं तो मीणाओं से बहुत परिचित हूँ, फिलहाल दो ढाई साल से मीणाओं के बीच में ही हूँ। हिंदू धर्म से मूल रूप से ये संबंध रख रहे हैं। अच्छा ठीक है, कोई बात नहीं। तो इनके परिवार में चलती है सत्ता, उस सत्ता को बोलते हैं पितृसत्तात्मक सत्ता। पितृसत्तात्मक, इनके समाज में सत्ता जो चलती है वो कैसी चलती है? पितृसत्तात्मक सत्ता चलती है। मतलब पापा जी प्रधान होते हैं। घर के अंदर जो प्रधान होंगे वो कौन से प्रधान होंगे? घर के अंदर जो प्रधान होंगे वो अपने पापा जी प्रधान होंगे। ये इनके परिवार की मतलब मेन मुख्य बात है। अच्छा, गांव के अंदर इनका जो गांव होता है, गांव के अंदर मुख्य जो व्यक्ति होता है, जैसे सरपंच बात करें तो वो होगा पटेल। पटेल मुख्य होता है। यदि पांच गांवों को आप जोड़ देते हो, बड़ी पंचायत पांच गांवों की है, तो यहां बड़े स्तर पे पंच पटेल भी हो सकता है। पंच पटेल भी आप कह सकते हो, पटेल भी कह सकते हो। मतलब मैं जो आपको धार्मिक जीवन पढ़ा रहा था, चलो कोई बात नहीं, सामाजिक जीवन शुरू हो गया, कोई दिक्कत नहीं है, एक ही बात है, दोनों साथ में पढ़ना है। सामाजिक जीवन शुरू हो गया है, मिक्स रूप से पढ़ा देंगे। पितृसत्तात्मक समाज होता है, गांव का मुखिया पटेल कहलाता है और पांच गांव का जो मुखिया होगा वो पंच पटेल कहलाएगा। कोई प्रॉब्लम यहां तक कोई दिक्कत नहीं है। पांच गांव का जो मुखिया होगा वो पंच पटेल कहलाएगा, कहला देगा। कुछ लोग आज भी आदि तरह के मीणा हैं जो जंगलों में रहते हैं, जो जंगलों में रहते हैं और वो घास फूस से कच्चे घर बनाते हैं, उन्हें मेवासी के नाम से जाना जाता है। अच्छा, ये बनाते हैं घर, इसको मेवासी के नाम से जाना जाता है। इनके समाज में कई प्रकार की प्रथाओं का चलन है। जैसे मीणाओं में एक चलन है सबसे ज्यादा बाल विवाह का चलन, बहुत ज्यादा चलन है, आज भी चलता है, पहले तो चलता ही चलता था और आज भी चलता है बाल विवाह है। जैसा कि आप सब जानते हो, बाल विवाह मैं पहले बहुत बार बात कर चुका हूं। बाल विवाह राज्य में सर्वाधिक आखा तीज के दिन होते हैं, टाबरों का ब्याह करना बाल विवाह कहलाता है। इसके अलावा इस समाज में एक प्रथा और है, विधवा पुनः विवाह प्रथा। यहां पर विधवाओं का विवाह हो जाता है। यहां ऐसे भी हो जाता है कि पति है, पति को छोड़कर अन्य किसी दूसरे पति के साथ भी वो रहने लग जाती है, ये प्रथा भी चलती है। यहां एक सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो प्रथा है ना, उस प्रथा को बोलते हैं नाता प्रथा। मीणा समाज की एक सबसे महत्वपूर्ण प्रथा जिसे क्या बोलते हैं, नाता प्रथा। मतलब अपने स्वयं के आदमी को छोड़कर ठुकरा के चल नहीं, हम नया बड़ा नया पकड़ लें, समझ रहे हो बात को, तो इस उसके पास चला जाना, उसको क्या बोलते हैं, नाता प्रथा। एक प्रथा और है, बड़ी गजब का नाम है, देखो उसको बोलते हैं छेड़ा फाड़ना।
छेड़ा फाड़ना क्या होता है? ये प्रथा थोड़ी अजीब सी प्रथा, देखो कैसे कहती हैं कि यहां पुरुष स्त्री का पल्लू फाड़ दे और उस पल्लू पल्लू फाड़ के और उसको मतलब आप कहते हैं तलाक दे दे, एक तरीके की बात है, पल्लू फाड़ दे और छोड़ दे जा, तो मतलब वो हमेशा हमेशा के लिए उनके बीच के रिलेशन खत्म हो जाते हैं, वो उसका पति नहीं रह नहीं रहता। उस प्रथा को बोलते हैं छेड़ा फाड़ना प्रथा। एक बात और है, वो महिला क्या करती है, कहते हैं मटका उठा के निकलती है, राह पे निकल जाती है, दिशा पे निकल जाती है। अब रास्ते में कोई भी उस मटके को उतरवाएगा ना, वही उसका आगे आने वाला नया पति देव होगा। इस प्रथा को बोलते हैं छेड़ा फाड़ना प्रथा। इन बात में कोई थाने संशोधन लगे तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइयो। अच्छा, छेड़ा क्योंकि मीणा लोग ज्यादा गहराई में बता सके, थाने को लगे कि यह बात सही को नहीं तो सही करके बताइए जरूर। छेड़ा फाड़ना प्रथा, हमें तो यही उल्लेख मिलता है। नाता प्रथा बता दी, विधवा, और एक प्रथा और जिससे जयपुर के अधिकांश मीणा परेशान है। कौन से मीणा? वधु पक्ष वाले मीणा सबसे ज्यादा परेशान है। बहुत सारे विद्यार्थी ऐसे संपर्क में मैं जिन्हें जानता हूं। देखो कैसे मीणा समाज में एक प्रथा, मैं जिसे कुप्रथा कह सकता हूं, वो प्रथा है दहेज प्रथा। देखो आप सब पढ़े लिखे हो विद्यार्थियों, पढ़ लिख कर यदि हम इस बात का विरोध नहीं करेंगे तो फिर ये समझ लो कि हमने फिर इन सालों में पढ़ाई क्या है। आपको पता हो इस देश में जो बड़े बड़े आंदोलन जो हुए थे, चाहे वो मदन मोहन मालवीय ने मालवीय ने अपना योगदान दिया था, राजा राममोहन राय ने योगदान दिया था, महात्मा गांधी ने योगदान दिया था, भगत सिंह ने योगदान दिया था। इन लोगों ने सब कुछ पढ़ा ही था। जब पढ़े थे ना, पढ़ने के बाद इनके दिमाग में आया था कि हमें क्या करना चाहिए। जो अनपढ़ होते हैं उनको क्या पता कि प्रथाओं के प्राचीन काल में क्या प्रथाएं चलती थी। आप लोग पढ़ते हो तो आपको पता होना चाहिए कि समाज में किन किन प्रथाओं का भयंकर विरोध हो रहा है, तो आपको भी इसके अंदर सहभागीदारी देनी चाहिए ना, जरूरी होता है। देखो अब एक बात बताऊं मैं, अभी मैं पंद्रह दिन पहले मैं एक मीणा परिवार से बात कर रहा था, मुझे बता रहे थे गुरुजी हमारे तो ये मान लो कि ब्याह करते हैं ना, तो ब्याह के अंदर एक तरीके से सौदाई करते हैं, पैसे मांगते हैं सीधे ही। देखो का नॉर्मल ब्याह करना है, छोरा सिंपल है बिल्कुल, ये मान के चलो कम से कम दहेज में दस पंद्रह लाख रुपए तो शुरुआत होती है। और छोरा लग गया मान लो कांस्टेबल ही, ऐसा कम से कम सामने से इक्कीस लाख रुपए की मांग आती है। हाँ, पोस्ट की मांग है, मांग है उसकी नौकरी की। जैसी जैसी नौकरी है, पटवारी लग गया पच्चीस लाख के पास पहुंच जाएगा, और जैसे जैसे नौकरी बट इंजीनियर साहब है तीस लाख के पार जाएगा। अजय लग गया, मास्टर लग गया, मैं कहता हूं तीस लाख से पार उसकी डिमांड, एक तरीके से मतलब बोली लगती है, वो बड़ा काम है। तो दहेज का भी बहुत बड़ा चलन रहता है।
अभी हमारे गुरुजी है, उन्होंने इस प्रथा को समाप्त करके भी अपनी वीरता का परिचय दिया है। और मैं भी चाहता हूं कि जो लोग आप पढ़े लिखे हो, जो लोग इस बात से परेशान हैं, तो आप पढ़े लिखे हो तो इस बात का समर्थन करें। एक अच्छी प्रथा है। यदि आप मुझे कुछ मानते हो और मैं मेरी बात का कोई आप अर्थ रख भी रहे हो, मुझे आपसे कुछ नहीं चाहिए। कई बोलते हैं सर हमारा सिलेक्शन हो, हम ये करेंगे वो करेंगे। आप बस इन ऐसी बातों को फॉलो करो जो आपके समाज में कुरीतियां हैं, कुप्रथाएं हैं, उन प्रथाओं को बंद करने का विरोध करो। देखो आज हम आवाज उठाएंगे ना, तभी कुछ आगे चलकर होगा। बहुत जरूरी है ऐसा करना हमें। तो इनमें आज मीणा समाज में दहेज प्रथा का बहुत ही भयंकर रोल है। तो ये इनके समाज की सबसे भयंकर कुप्रथा है मीणा समाज की दहेज प्रथा, मतलब अभिशाप ये तरीके का ये। हाँ, उन लोगों को शायद बुरा लग रहा होगा, सर जी आप ऐसे कैसे बोल रहे हो सर जी, दहेज तो हम लेंगे करेंगे। देखो बुरा लग रहा है तो माफी चाहूंगा, लेकिन गलत बात तो गलत बात ही है। समाज के बारे में बात होगी, समाज के साथ साथ अपने बात करेंगे भी, समाज के साथ साथ अपने बात करेंगे भी धार्मिक जीवन कैसा है, ये किस किस देवी को मानते हैं, इनकी धार्मिकता में क्या होता है। देखो मैं तो ज्यादा भी देखो लंबा टाइम मीणा उस संपर्क में हो गया। अभी पिछले कुछ दिनों में पहले मैं मीणाओं के घर पे भी गया था, पर व्यवहार बहुत शानदार होता है, मान गई। ग्रामीण क्षेत्र के जो मीणा है ना, वास्तव में बहुत गजब का इनका व्यवहार होता है, मेहमानबाजी बहुत शानदार करते हैं मीणा समाज के लोग। अभी देखो एक बात और बता रहा हूं, धार्मिक जीवन, मीणाओं का धार्मिक जीवन किस प्रकार का है। जैसा कि मैंने वीडियो के प्रारंभ में आपको एक बात बताई थी कि इनकी उत्पत्ति मीन से मानी जाती है। मत्स्य अवतार, मत्स्य अवतार इनके जो देवता है, इनके वो आदि देवता है। ये सबसे ज्यादा पूजते हैं भूरिया बाबा को पूजते हैं गौतमेश्वर जी, भूरिया बाबा को पूजते हैं। आप कमेंट करके बताओ भूरिया बाबा का सबसे प्रमुख मंदिर कहाँ है, भूरिया बाबा को ये पूजते हैं। अच्छा ध्यान दो, देखो एक नदी जा रही है, चंबल नदी जा रही है, इस प्रकार यहां से एक नदी गुजर रही है जिसका नाम है चंबल नदी। चंबल नदी के किनारे यहां एक जगह पड़ती है जिसका नाम है रामेश्वरम धाम, सवाई माधोपुर में। यहां पर एक धाम है जिसका नाम है रामेश्वरम धाम। रामेश्वरम धाम इन लोगों का, मीणाओं का एक तरीके से प्रयागराज कहलाता है। मतलब इनका सबसे बड़ा धार्मिक स्थल मीणाओं का कौन सा है? प्रयागराज। प्रयागराज कहां पड़ता है? देखो एक यूपी वाला मैं उसकी बात नहीं कर रहा, मैं जिसकी बात कर रहा हूं वो सवाई माधोपुर वाले की बात कर रहा हूं। सवाई माधोपुर वाला जो प्रयागराज है, मैं इस प्रयागराज की ही बात कर रहा हूं दोस्तों, ठीक है जी। रामेश्वरम धाम इन सब का सबसे प्रिय धार्मिक स्थान है, इनका एक तरह से कुंभ भी कह सकते हो आप रामेश्वरम धाम को। हाँ, देवता कम है, देवियां ज्यादा है। देखो कौन कौन सी क्षेत्र में कौन कौन सी देवी की मान्यता है वो देखो आप। जैसे देखो सीकर के आसपास के मीणा जो गए, सीकर के आसपास के मीणा है, ये जिस देवी को मानेंगे उस माता का नाम है जीण माता। जीण माता सीकर के मीणाओं की इष्ट देवी है। जीण माता सीकर के मीणाओं की क्या है? कुलदेवी केस को कोई प्रॉब्लम को नहीं, कुलदेवी केस को आप इष्ट देवी भी केस को कोई शंका को नहीं, कोई प्रॉब्लम को नहीं। फिर आप बात करा यहां जयपुर साइड के जो मीणा है, जयपुर साइड के जो मीणा है ये सर्वाधिक मानते हैं जमुआ माता को या जमुआई माता को मानते हैं, कछवा वंश की कुलदेवी भी है। अलवर साइड का मीणा, जो मीणा अलवर साइड के हैं, अलवर के मीणा जिस देवी को मानते हैं उसका नाम है नारायणी माता। अच्छा, इस मंदिर की तो एक बहुत बढ़िया खास बात भी है, इस मंदिर के अंदर, इस मंदिर के अंदर जो पुजारी होते हैं ना, पुजारी ही मीणा होते हैं। इस मंदिर के अंदर पुजारी कौन? इस साइड में थोड़ी बात करें तो भरतपुर क्षेत्र में हम बात करें तो भरतपुर क्षेत्र में जिस जो कुल देवी होगी दोस्तों वो होगी दुर्गा माता। यहां पर दुर्गा माता की पूजा करते हैं यहाँ के लोग। पूर्वांचल साइड के, इस साइड के जो लोग हैं ना, यहाँ धौलपुर, करौली, दौसा, सवाई माधोपुर, इधर के लोग जो है ये सब पूजते हैं एक ही देवी को जिसका नाम है केला देवी। मतलब अलग-अलग क्षेत्र में अपने अलग-अलग देवी होगी, अलग-अलग क्षेत्र में कौन सी अलग-अलग देवी होगी। अब आपके लिए एक प्रश्न छोड़ता हूं मैं, यहां पड़ता है एक प्रदेश जिसे बोलते हैं गोड़वाड़ प्रदेश। गोड़वाड़ प्रदेश में जो मीणा पाए जाते हैं उन्हें ढेडिया मीणा के नाम से जाना जाता है। ये मीणा किस देवी की पूजा करते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर मुझे कमेंट करके बताना। अच्छा, मीणा लोग है ना भूरिया बाबा की कस, कभी झूठी कसम नहीं खाते। ये भूरिया बाबा की कभी झूठी कसम नहीं खाते। एक मैं बहुत ही प्यारी सी बात और बताता हूं, जो अपने आमेर के और जयपुर के शासक थे ना, मतलब पहले आमेर के थे बाद में वही जयपुर के कहलाए। अंतिम टाइम तक, आजादी के टाइम तक इनका जब राज्याभिषेक होता था, राज्याभिषेक के टाइम में राज्याभिषेक करने वाला जो व्यक्ति होता था ना, वो मीणा समाज का होता था दोस्तों। कारण क्योंकि पता है आपको स्टार्टिंग में मीणाओं का यहाँ पर अधिकार होता था, तो वो महत्व दिया गया था। तो इस तरह से इनका महत्व बना हुआ है। बहुत सारी शब्दावली है इनके, जो घास फूस के घर होते हैं जंगलों में, उनको मेवासे के नाम से जाना जाता है। गांव के अंदर एक अलग से घर बनाए होते हैं, ये ढाणी बोलते हैं। गांव के अंदर अलग से जो घर होते हैं उन्हें ये ढाणी के नाम से जानते हैं। तो दोस्तों इस तरह से मीणाओं के बारे में मैंने खूब बताने का प्रयास किया। हाँ, यदि कोई मीणा समाज का व्यक्ति है तो मैं आपसे उम्मीद करूंगा कि आप मुझे पांच शब्दावली जरूर बताओगे। तो मैंने लगभग 12 से 13 शब्दावली इसमें छोड़ी है जो आप सबके कमेंट के लिए है। अगले पार्ट में मैं कमेंट में बताऊंगा, नाम लेके बताऊंगा किस किस बंदे ने क्या क्या जवाब दिए, सही जवाब क्या दिए। तो ऐसे फालतू की मत बताना, जो वास्तव में एग्जाम के लायक हो उस तरह की पांच पांच शब्दावली यदि मीणा समाज से आप हो या मीणा से नहीं हो तो भी एग्जाम को मद्देनजर रखते हुए आप ये मुझे बता सकते हो। पांच पांच शब्दावली आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे मीणा समाज की प्रचलित शब्दावलियां कौन कौन सी है।
खेत के अंदर ये जो खेती बाड़ी करते हैं उनसे संबंधित शब्दावलियां बनती है। घर के अंदर कुछ यंत्र, खाने पीने के यंत्र होते हैं उनमें शब्दावली बनती है। पशुओं के अंदर शब्दावली बनती है। तो मीणा समाज में बहुत सारी शब्दावलियां हैं दोस्तों। तो शब्दावली मुझे आप बताओगे, मैं कुछ बातें आप पर छोड़ता हूं। तो दोस्तों ये था मेरा आज का टॉपिक, मीणा जनजाति का मैंने पूरा उल्लेख किया। कोई बात इसमें रह गई है तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताना, ताकि अगले जनजाति करूंगा भील, उन भीलों के अंदर भी मैं आपको शामिल करके बता दूंगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना, अगली वीडियो में नाम लेके बताऊंगा कि किस किस बंदे ने क्या कमेंट किए हैं। सही कमेंट होने चाहिए। टॉप फाइव में कौन विद्यार्थी आते हैं देखता हूं। अच्छा, एक छोटी सी बात और ध्यान रखना, डिस्क्रिप्शन में, में एक लिंक दिया गया है दोस्तों, और उस चैनल का नाम है शुभ जर्नी। देखो क्या नाम है, Shubh Yatra जर्नी, Shubh Yatra with Dpsharma. यात्रा को अंग्रेजी में जर्नी बोल देते हैं एक तरीके से। देखो ये प्रयास तो अपना काफी लंबे टाइम से है, लेकिन क्या एक छोटी सी प्रॉब्लम आ रही है। जैसे अभी एक प्रोसेस चल रहा है, अपना एप्लीकेशन का वर्क चल रहा है, काम चल रहा है, थोड़ा प्रोफेशनल तरीके से काम कर रहे हैं। तो इसके बीच में मैं कुछ यात्राओं की वीडियो डालता रहता हूं, तो बीच में डालता हूं। तो अब उसके लिए अलग से चैनल बनाए, अपना ही चैनल है, उसको सब्सक्राइब करना है, अधिक से अधिक उसको शेयर करना है। लाइक अच्छी लगे तो कर देना, वरना डिसलाइक कर देना, कोई दिक्कत नहीं है, पर शेयर जरूर करना है, यह आपकी एक ड्यूटी है। Shubh Yatra with Dpsharma, description में लिंक है, नहीं डायरेक्ट सर्च करो, हो सकता है आ जाएगा। आप सबका सहयोग हुआ तो ये चैनल शायद हो सकता है आने वाले दिनों के अंदर, आने वाले एक माह में राजस्थान का टॉप यात्रा का चैनल भी बन सकता है दोस्तों। तो ये मेरी एक पहल शुरुआत ही मैंने की थी ऐसे यात्राओं का वर्णन करने का, और आज भी आपके लिए एक अच्छा प्रयास कर रहा हूं। तो आपका सहयोग हमेशा बना रहेगा, तो बस जिंदाबाद है। तो जय हिंद, जय भारत।